नमस्कार आप सबको, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं Criss Cross Classes में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान का पहला चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। इस वीडियो की इस चैप्टर की वीडियो हम पहले अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाके उसको देख सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज इस, आज हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं Important Questions के बारे में। एक अंक वाले जितने भी Important Questions होंगे उसको हम आज डिस्कस कर लेंगे, और साथ ही साथ अगर आपको इसके आंसर चाहिए उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जिसमें से हम पहले प्रश्न के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यूरोप में फ्रांसीसी क्रांति के कारण राजनीतिक और संवैधानिक परिदृश्य में कौन सा बड़ा परिवर्तन आया था? तो देखो सब फ्रांसीसी क्रांति के बारे में आपको याद रखना है, तो आपको पता भी होगा जो फ्रांस की क्रांति स्टार्ट हुई थी वो 1789 में स्टार्ट हुई थी। वो किस लिए स्टार्ट हुई थी? क्योंकि यहाँ पे जैसे हम अधिकारों के बारे में बात करें और यहाँ पे प्रजातंत्र के बारे में बात करें, इसलिए क्योंकि यहाँ पे अधिकार जो थे, जैसे हम बात करें कुलीन वर्ग और जो नॉर्मल जो हम बात करें गरीब वर्ग थे, दोनों को समान अधिकार प्राप्त नहीं थे, जिसकी वजह से क्या था कि लोगों ने मतलब यहाँ पे लोगों के मन में भावना उत्पन्न हुई कि यहाँ पे वो क्रांति करें, वो इसलिए। और जैसे हम बात करें कि यहाँ पे लुई सोलहवां जो था वो भी काफ़ी क्रूर था। जैसे हमने बात की कि यहाँ पे राजतंत्र चल रहा था, राजतंत्र को हटाने के लिए राजतंत्र को हटाने के लिए इन्होंने क्रांति की थी। और क्रांति की जो बात करें, राजतंत्र जब हटाया जाएगा तो यहाँ पे क्या लाया जाएगा? प्रजातंत्र लाया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे राजतंत्र हटाने के बाद क्या लाया जाएगा? प्रजातंत्र, मतलब जहाँ पे प्रजा का तंत्र हो। तो यहाँ पे इसके आंसर के बारे में बात कर लें तो यहाँ पे संप्रभुता को राजशाही से फ्रांसीसी नागरिकों के एक समूह में स्थानांतरित कर दिया गया और क्रांतिकारियों ने घोषणा कर दी अब इन्हीं लोगों द्वारा क्या किया जाएगा, इसके राष्ट्र का निर्माण किया जाएगा और इसके भाग्य को आकार भी दिया जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा हो गया पहला प्रश्न डिस्कस। दूसरे प्रश्न पर हम चलते हैं। फ्रांसीसी क्रांतिकारियों का मुख्य उद्देश्य क्या था? जैसे हमने बात की कि भाई क्रांतिकारियों का मुख्य उद्देश्य क्या था, क्योंकि यहाँ पर राजतंत्र चल रहा था, ठीक है, यहाँ पे लोगों को समान अधिकार प्राप्त नहीं थे, तो जिस वजह से लोगों ने क्या की थी, क्रांति स्टार्ट की थी। यहाँ पे वो लाना चाहते थे क्या, प्रजातंत्र लाना चाहते थे। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांतिकारियों का जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था, फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान की भावना को पैदा करना, क्योंकि यहाँ पे सामूहिक पहचान नहीं थी, पहचान जो थी वो किसकी थी, हमेशा से कुलीन वर्ग की ही रही थी। और लुई सोलहवां जो था वो काफी क्रूर था, जिसकी वजह से क्या था कि लोग जो थे वो इससे काफी ज्यादा नाखुश थे। ये बहुत ही ज्यादा क्रूर था, सबको समान अधिकार नहीं दिए थे इसने। तीसरे प्रश्न पर हम चलते हैं, एकाग्रता शिविरों का क्या अर्थ होता है? तो आपको याद रखना है, एकाग्रता शिविर उन्हें कहा जाता है जो कि एक जेल होती है। यहाँ पर उन लोगों को भेजा जाता है जिनको प्रताड़ित किया जाता है। यहाँ पे जिन भी लोगों को जेल में भेजा जाता है उन पे बिना किसी कार्रवाई के, ऐसे या फिर हम बात करें कि भाई शक के बिना पर भी उनको जेल में डाल दिया जाता है। ठीक है, तो जिसे क्या कहा, क्या कहा जाता है, एकाग्रता शिविर कहा जाता है। आगे हम बात कर लेते हैं 1832 के बारे में। 1832 में कौन सी संधि हुई जिसने ग्रीस को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मान्यता दे दी थी? तो आपको याद रखना 1832 में कुस्तुनतुनिया की संधि हुई थी। किसकी हुई थी भाई? कुस्तुनतुनिया की संधि हुई थी। ठीक है, याद रखना है।
आगे हम चल लेते हैं पंद्रह प्रश्न पर। उस घटना का नाम बताइए जिसने 1830 से 48 में पूरे यूरोप में शिक्षित अभिजात वर्ग के बीच राष्ट्रवादी भावनाओं को लामबंद कर दिया था। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बताना है किसने किया था। 1821 में जो यूनान की स्वतंत्रता हुई थी, ठीक है, और ऑटोमन की भी स्वतंत्रता हुई थी, तो आपको ये बात याद रखनी है। छठे प्रश्न पर हम चलते हैं। 1815 के बाद के वर्षों में यूरोप के क्रांतिकारियों का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो आपको याद रखना 1815 के बारे में हम बात करें तो 1815 में एक और चीज हुई थी, वो क्या थी? वाटरलू की लड़ाई थी, जिसमें नेपोलियन को हरा दिया गया था। अगर आपको पता नहीं है नेपोलियन कौन था, जैसे हम बात करें कि यहाँ पर जो फ्रांसीसी क्रांति के बारे में जो भी हमने डिस्कस किया, फ्रांसीसी क्रांति में लुई सोलवा को हटाने के बाद, उसको फांसी पर चढ़ाने के बाद नेपोलियन ने वहां पे अपना राज्य राजपाट स्थापित किया था, बोल सकते हो, ठीक है। और वहां पे जब नेपोलियन आया था तो लोग ऐसा नहीं था कि उससे भी नाखुश थे, नेपोलियन जो था उससे काफी ज्यादा काफी ज्यादा लोग जो थे वो खुश थे। वो इसलिए क्योंकि उन्होंने सबको समान अधिकार दिए थे, कई सारे कई सारे नियम कायदे बनाए थे जो कि सबके लिए समान थे, ठीक है। अब जैसे हम बात करें कि जैसे हमारे को टोल टैक्स देना होता है तो सामान जो आवाजाही की जाती है सामान की, उसके लिए भी पैसे दिए जाते हैं, ठीक है। मुद्रण के बारे में बात करें तो वहाँ पे जो मुद्रा थी वो बहुत ज़्यादा थी, लगभग तीस के अप्रॉक्स थी, जिन्होंने घटाकर कितनी कर दी थी, दो कर दी थी, ठीक है। और चलिए हम इसके आंसर के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका आंसर क्या है। तो यहाँ पे जैसे हम बात करें कि अठारह सौ पंद्रह के बाद वर्षों, अठारह सौ पंद्रह के बाद वर्षों में यूरोप के क्रांतिकारियों का मुख्य उद्देश्य क्या था, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे हम बात करें कि मुख्य उद्देश्य था सरकार के राजतंत्रीय रूपों का विरोध करना। किसके? राजतंत्रीय रूपों का विरोध करना इनका मुख्य उद्देश्य था। जैसे हमने बात की राजतंत्र को हटाना चाहते थे तो ये किसका विरोध करेंगे? राजतंत्र का विरोध करेंगे, ठीक है भाई। सातवें प्रश्न पर चलते हैं, किसने टिप्पणी की जब फ्रांस छींकता है तो शेष यूरोप को ठंड लग जाती है, ऐसा किसने बोला था? तो होप कि आपको पता होगा, ये बोला था हमारे ड्यूक मेटरनीच ने। किसने बोला था? ड्यूक मेटरनीच ने, ठीक है। तो आपको ये बात याद रखनी किसने बोला था। आगे हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आठवां जो हमारा प्रश्न है, जनवरी अठारह सौ इकहत्तर में वायसराय में आयोजित समारोह में किसे जर्मन सम्राट घोषित किया गया था? तो यहाँ पे भाई इस समारोह में प्रशिया के केसर विलियम प्रथम को जर्मन सम्राट घोषित किया गया था। किसको किया गया था? विलियम प्रथम को जर्मन का सम्राट घोषित किया गया था, ठीक है। तो ये वाला भी हमारा डिस्कस हो गया। तो अगर देखो चैप्टर को अगर आपको पूरी तरह से जानना है, जैसा कि आपको बताया इसकी वीडियो हम पहले ही बना चुके हैं, अगर आपने नहीं देखी है वीडियो तो आप उसको जाके देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जैसा कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सिर्फ Important Questions के बारे में, अगर आपको इसके आंसर भी चाहिए तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हो criss cross class dot in पर, ठीक है। ये थे हमारे एक नंबर वाले प्रश्न। अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे तीन अंक वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उनके बारे में, ठीक है। और तीन अंक के बाद हम डिस्कस करेंगे किसके बारे में, छह अंक वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उनके बारे में। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोस। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें आपको Important Questions मिलते रहेंगे। ठीक है, धन्यवाद आपका।